Hello everyone, welcome to my channel winter vegetables की सीरीज़ में आज हम उगाने वाले हैं अपने kitchen garden में लाल साग, लाल भाजी या फिर रेड amaranthus जिसे कहते हैं। और ये हैं इसके सीड्स और ये पिछले साल के सीड्स हैं। और देखिए मैंने इस तरह से इस सील पैक पैकेट में इसे अच्छे से संभाल कर रखा है और इसके बाद मैंने इस पैकेट को एक एयर टाइट डब्बे में रख दिया था जिससे कि बिल्कुल भी हवा ना लगे और हमारा पिछले साल का पिछले सीज़न का सीड भी ख़राब ना हो और इस सीज़न में काम आ जाए। तो इसी तरह से आप रखें। तो चलिए इन सीड्स को हम इस कटोरी में निकाल लेते हैं और देखिए इस तरह के इसके बीज हैं, छोटे-छोटे, बहुत छोटा साइज़ है, ब्लैक कलर के और थोड़े चपटे से इसके बीज होते हैं। तो सबसे इजी ग्रोइंग लीफी वेजिटेबल्स में से एक है ये लाल साग। तीन से चार दिनों में ही इसके सीड्स जर्मिनेट होने लगते हैं और करीब एक सवा महीने में भाजी हमारी हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल रेडी हो जाती है। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं इसे लगाना कैसे है। वैसे तो बहुत आसान है, इसमें कोई इतना दिखाने वाली बात है नहीं, लेकिन फिर भी कुछ नए गार्डनर्स हैं, उन्हें दिक्कत होती है तो उनके लिए वीडियो हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए ये मिट्टी मैंने कल ही तैयार कर ली थी और उसके बाद रात को बारिश हुई है, इसलिए ये थोड़ी ऐसे जमी जमी हो गई है। तो इसे मैं अच्छे से इसकी गुड़ाई करके सारा लेवल इसका बराबर कर लेती हूँ। और इसके लिए आप मिट्टी में 30 से 40 परसेंट गोबर की खाद मिलाइए। मैंने कल ही मिला ली थी, कल जब मैं पालक का कंटेनर तैयार कर रही थी तभी मैंने इसमें खाद मिला दी थी। तो अब देखिए मैं अच्छे से इसे ऊपर नीचे करके बिल्कुल बराबर कर लूँगी मिट्टी को। और आप लाल साग के लिए चौड़ा कंटेनर लीजिए और गहराई मिनिमम आठ इंच होनी चाहिए, उससे ऊपर आप कितना भी ले लें, लेकिन चौड़ाई ज़्यादा होनी चाहिए। लाल भाजी को हमेशा चौड़े कंटेनर में लगाइए। और मैं, मे, मेरा देखिए ये वाला कंटेनर तैयार हो गया है और मैं ऐसे ऐसे दो कंटेनर्स में एक साथ बुआई करूँगी, क्योंकि भाजी वगैरह थोड़ा समय काम नहीं चलता है। इसे करीब दो तीन कंटेनर्स में लगा लो, तब एक बार आप हार्वेस्ट करेंगे तो सब्ज़ी बन पाएगी। और छोटे कंटेनर में लगाने से फिर आ, कोई इतना फ़ायदा होता नहीं है, आ, क्योंकि लाल भाजी को तो हम वैसे सैलेड वगैरह में भी यूज़ नहीं कर सकते, इसकी तो सब्ज़ी ही बनती है। तो इसे थोड़ा दो तीन कंटेनर में लगा लो, तब ये सही से हार्वेस्टिंग इस हार्वेस्टिंग इसकी हो पाती है। तो देखिए ये छोटे-छोटे बीज हैं और बस मैं इसे इस तरह से इसके बीज बिखेर दूंगी। आधे बीज मैं डालूंगी, आधे मैं दूसरे कंटेनर में डालूंगी। और आज तीन अक्टूबर है, अक्टूबर के स्टार्टिंग में आप लाल भाजी लगा सकते हैं। पूरे दिसंबर तक आप इसे बहुत आराम से ग्रो कर सकते हैं। तो बस अब ये बीज डाल करके हम इसे मिट्टी से कवर करेंगे और ऊपर से मिट्टी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी छोटे बीज होते हैं। तो बस इस तरह से हम हल्की हल्की गुड़ाई कर देंगे, मिट्टी को एक दूसरे में अच्छी तरह से मिला देंगे तो भी काम चल जाएगा और आराम से ये बीज मिट्टी के नीचे चले जाएंगे।
तो बस इस तरह से सीडलिंग करके आपको ऊपर से वाटरिंग करनी है। मैं नहीं करूँगी क्योंकि बारिश का मौसम हो गया है, दो दिन से हल्की हल्की बारिश हो रही है तो ऊपर से वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे। इस बार हमारे साइड बहुत बारिश उलट पुलट हुई है। बारिश के टाइम पे तो बारिश हुई नहीं है और अब दो दिन से लगातार बारिश हो रही है। हल्की हल्की फुहार स्टार्ट हो गई अब। तो चलिए लाल भाजी की तो सीडलिंग हो गई और इसी तरह से मैं एक और कंटेनर में लाल भाजी के बीज डाल दूँगी। और अब मैं आपको अपने स्ट्रॉबेरी प्लांट के अपडेट दिखा दूँ। ये मेरे पास लगातार एक व्यूअर का, की क्वेरी आ रही है। तो देखिए ये प्लांट था जो मैं एक प्लांट लेके आई थी और इसमें से देखिए कितने सारे रनर्स निकल रहे हैं और इसकी पत्तियाँ जो आपको ये थोड़ी ख़राब दिख रही हैं, ये बारिश की वजह से है। बारिश रुकते ही जैसे ही मौसम खुलेगा ये सारी पत्तियाँ सही हो जाएँगी। और इन रनर्स से देखिए मैंने इन दोनों ब्लू वाले कंटेनर्स में कितने सारे नए स्ट्रॉबेरी के प्लांट तैयार कर लिए हैं। तो इन रनर्स से बहुत आसानी से नए प्लांट्स तैयार हो जाते हैं। बस आपके पास एक स्ट्रॉबेरी का पौधा होना चाहिए और उसमें से देखिए इस तरह से रनर्स निकलते हैं और आप हज़ारों पौधे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कैसे रूट्स निकल रही हैं ना, इसे आप बस मिट्टी में टच करा दीजिए जिस भी कंटेनर में आप नया प्लांट बनाना चाहते हैं और आपका नया प्लांट तैयार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने ये ऑरेंज वाला एक नया गमला लिया है, इसमें भी मैं एक पौधा तैयार करके आपको दिखाऊंगी कि कैसे करना है। तो देखिए इसमें से जो रनर्स निकल रहे हैं, इसमें से जो जहाँ पर से आपको रूट दिखाई दे रही है, अगर रूट ना दिखाई दे तो भी आप कर सकते हैं, लेकिन जिसमें रूट्स हैं मेरे पास ऑलरेडी रूट्स वाली हैं ये प्लांट छोटे, तो मैं इसे क्या करूँगी, पास लेकर के दोनों गमलों को, और देखिए यहाँ पर मुझे नया प्लांट लगाना है तो यहाँ पर मैं इसे बस ऐसे हल्का सा आपको टच कराना है, बिल्कुल भी मिट्टी के अंदर दबाना नहीं है, सिर्फ इसकी रूट्स हल्की सी टच होनी चाहिए मिट्टी से, बस सिर्फ आपको इतना करके छोड़ देना है। और बस आप कुछ ही दिनों में जो इसकी रूट्स हैं ये मिट्टी के अंदर चली जाएंगी और आपका नया पौधा यहाँ से बेबी प्लांट तैयार हो जाएगा। और फिर इसके बाद हम इस रनर को इसके मदर प्लांट से ऐसे कट कर देंगे। तो करीब दस दिनों में हमारा ये काम कंप्लीट हो जाएगा, जो इसकी रूट्स अंदर चली जाएंगी और नई जब लीव्स निकलने लगेंगी आपको लगेगा कि प्लांट हमारा रेडी हो गया है, तो फिर हम इसे मदर प्लांट से अलग कर देंगे और हमारा नए गमले में नया पौधा रेडी हो जाएगा। तो बस इस तरह से स्ट्रॉबेरी के प्लांट को मल्टीप्लाई करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। एक ही प्लांट से आप ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं और सिर्फ एक नहीं, एक साथ ढेर सारे रनर्स निकलते हैं। और जो नए प्लांट बन जाते हैं उसमें भी लगभग 20-25 दिनों से के बाद से ही नए रनर्स निकलना शुरू हो जाते हैं, जिससे आप नए प्लांट बना सकते हैं। और स्ट्रॉबेरी के लिए बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के गमलों की भी ज़रूरत नहीं होती है। जो कम ऊंचाई के गमले हैं, छोटे-छोटे गमले हैं, उसमें भी आप ढेर सारे प्लांट्स तैयार कर सकते हैं।
और मैं भी बस यही कर रही हूँ, कुछ और मैं सोच रही हूँ छोटे छोटे गमले ढूंढ करके कुछ और नए पौधे तैयार कर लूँ ताकि विंटर्स में थोड़ी अच्छी खासी मात्रा में स्ट्रॉबेरीज़ मिले हमें खाने को। और बाकी मैं आगे आपके साथ अपडेट शेयर करती रहूँगी कि क्या मैं केयर करूँगी और इसमें मैं क्या खाद पानी वगैरह डालूँगी और किस तरह से स्ट्रॉबेरीज़ लगेंगी और लाल साग की भी अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.